नमस्कार दोस्तों, फिर से स्वागत है आपका एक नए वीडियो में। दोस्तों इस वीडियो में आप देख सकते हैं मेरे हाथ में है OPPO A52 और इस वीडियो में आपको बताने वाली हूँ कि आप अगर किसी और नंबर पे अपनी कॉल को फॉरवर्ड करना चाहते हैं यानी कि कॉल डाइवर्ट करना चाहते हैं तो उस टाइप की सेटिंग आप कैसे कर सकते हैं। तो कॉल फॉरवर्ड करने के लिए आपको क्या करना है, नॉर्मली डायल पैड पे जाएंगे और डायल पैड पे जाने के बाद यहाँ पे आपको थ्री डॉट पे जाना है और सेटिंग पे क्लिक करेंगे और इसके बाद यहाँ पे आपको ऐसे स्क्रॉल करना है तो यहाँ पे आपको कॉलिंग अकाउंट्स का ऑप्शन देखने को मिलेगा, इस पे आपको क्लिक कर देना है। अब आपको क्या करना है, कैरियर कॉल सेटिंग्स पे चले जाना है और इसके बाद यहाँ पे कॉल फॉरवर्डिंग पे आपको क्लिक कर देना है और वेट कर लेंगे आप। तो अगर आपने मेरे चैनल पे पहली बार विजिट किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ में बेल नोटिफिकेशन आइकन को ज़रूर दबाइएगा। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे आप देख सकते हैं तीन चार ऑप्शन देखने को मिलेंगे आपको। पहला तो है ऑलवेज़ कॉल फॉरवर्ड, यानी कि आपका किसी भी कंडीशन में, चाहे आप बिज़ी हैं, आपका फ़ोन लग रहा है या नहीं लग रहा है, उससे कोई मतलब नहीं है, आपकी हमेशा कॉल फॉरवर्ड होगी किसी और नंबर पे। और when busy पे, इसका मतलब ये है कि जब आपका कॉल बिज़ी है, आप किसी और से बात कर रहे हैं, तो उस कंडीशन में आपकी जो कॉल है वो किसी और नंबर पे फॉरवर्ड हो जाएगी। और when unanswered का मतलब ये है कि अगर आपने एक बेल पे फ़ोन नहीं उठाया तो दूसरी बेल पे वो किसी और नंबर पे फॉरवर्ड हो जाती है। और when unreachable तो ये कंपनी का नंबर है एयरटेल वालों का, जिससे आपको मैसेज रिसीव होता है, तो इसको आपको नहीं छेड़ना है। और यहाँ पे आप कोई सी भी कंडीशन लगा सकते हैं। तो मैं when busy पे कर देती हूँ, जब मेरा फ़ोन बिज़ी जाएगा तो उस कंडीशन में किसी और नंबर पे मेरी कॉल फॉरवर्ड हो जाएगी। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये नंबर मैंने यहाँ पे डाल दिया है और इसके बाद यहाँ पे मैं ऑन पे क्लिक कर दूँगी। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं when busy पे मेरा ये वाला नंबर ऐड हो गया है। अब जब भी मेरा फ़ोन बिज़ी जाएगा तो इस नंबर पे मेरी जो अगली कॉल है वो फॉरवर्ड हो जाएगी। तो इस टाइप से आप कॉल फॉरवर्डिंग कर सकते हैं अपने मोबाइल में। तो I hope guys ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आया होगा। इसी तरह की और भी इंटरेस्टिंग वीडियोस देखने के लिए चैनल पर विजिट करते रहिएगा। तो चलिए मैं मिलती हूँ आपको एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।